तो ये वीडियो पेलिनोलॉजी की पार्ट टू है। पार्ट वन में भी हमने बहुत कुछ बताया था, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल देंगे और चाहे तो आप जाके प्लेलिस्ट से भी देख सकते हैं। ठीक है, आज की वीडियो में हम क्या क्लियर करने वाले हैं, तो आज की वीडियो में हम सबसे पहले तो पॉलन ग्रेन की मार्फोलॉजी को क्लियर करेंगे कि किस तरीके से या किस प्रकार की इसकी बनावट है, उसको क्लियर करेंगे, किन किन पार्ट से कंबाइन होके ये चीज़ें बनी हैं वो क्लियर करेंगे। उसके बाद हम कहीं जाके टाइप्स ऑफ पेलिनोलॉजी या एप्लीकेशन ऑफ पेलिनोलॉजी की बात करेंगे कि किस किस फील्ड में इनका यूज किया जाता है या कितने प्रकार की पेलिनोलॉजी होती है, वो सारी चीज़ों को हम क्लियर करके अपनी काफ़ी दिनों से रुकी हुई इच्छाओं को पूरा करेंगे। ठीक है, बाकी आप हमसे पूछते थे कि आप मेरे से कैसे बात कर सकते हैं, तो हाँ, अब आपको मैं इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगा। मैंने इंस्टाग्राम आईडी कुछ दिन पहले बना ली है, चूँकि मैंने बनाई कुछ दिन पहले ही थी, लेकिन ये क्या है, इस बीच बहुत गैप हो गया था। दादी हमारी एक्सपायर कर गई थी, उनके सारे क्रियाक्रम को करने के बाद, खाना पीना खिलाने के बाद, अपनी तबीयत ख़राब करने के बाद अब हम वापस आ चुके हैं। तो इन सभी गलतियों के लिए माफ़ करिएगा। बाकी इंस्टाग्राम आईडी मिल चुकी है, मन कर जाएगा, अच्छा लगेगा, थोड़ा बड़ा ठीक लगेगा तो फॉलो कर लीजिएगा, वरना रहने दीजिएगा, क्या कर सकते हैं। आइए अब टॉपिक को देखते हैं। टॉपिक में सबसे पहले बात करेंगे मार्फोलॉजी ऑफ पॉलन ग्रेन। इसको हमने आपको बहुत अच्छे से उस वीडियो में ही समझाया था, यानी कि पिछली वीडियो में ही बताया था कि देखिए आपको यहाँ पे दो तीन तरीके से आपको चीज़ें बताई जा सकती हैं। आपको ये भी कहा जा सकता है कि जो आपका पॉलन ग्रेन है वो मेनली टू पार्ट से मिलकर बना होता है, एक आपका इन्वेलप वाला पार्ट, दूसरा आपका मैट्रिक्स वाला पार्ट। जो ऐसे नहीं बताएगा वो कुछ और तरीकों से बताया, मतलब बता सकता है कि देखिए एक्साइन, इंटाइन और उसके बाद मैट्रिक्स, यानी कि आप कह सकते हैं साइटोप्लाज्म वाला पार्ट। कुछ लोग आपको इस तरीके से भी बता सकते हैं। तो आपको इनके तरीकों पे नहीं जाना है, आपको बस इतना समझना है कि आपको जो भी अच्छा लगे आप उसे एक्सेप्ट कर सकते हैं। मैं आपको बिना परेशान किए सिंपल सी भाषा में बता रहा हूं कि आप कह सकते हैं कि जो पॉलन ग्रेन है वो मेनली टू पार्ट से मिलकर बना होता है। कौन कौन सा? एक आपका इन्वेलप वाला पार्ट, दूसरा आपका मैट्रिक्स वाला पार्ट। इन्वेलप मतलब क्या होता है? कोई चीज़ का लिफाफा या कह लीजिए कवर। तो इन्वेलप वाले पार्ट के अंदर ही एक्साइन और इंटाइन दोनों आ जाते हैं, और मैट्रिक्स वाला पार्ट यानी कि क्या हो गया, वो जो जेल लाइक स्ट्रक्चर होता है, यानी कि जो साइटोप्लाज्म वाला पार्ट होता है, वो सब का सब मैट्रिक्स के अंदर आ गया। यानी कि उस प्रोटेक्टिव कवर के अंदर जो पार्ट होते हैं, जो आप कह सकते हैं सेल ऑर्गेनल्स होते हैं, वो सब के सब मैट्रिक्स के अंतर्गत आ जाएंगे। तो यहीं पे दो पार्ट में ही इसकी कहानी खत्म हो जाएगी। तो अब उम्मीद करता हूँ कि आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अभी अभी थोड़ा आया हूँ, जुकाम है और भी बहुत सारी प्रॉब्लम है, तो थोड़ा मोड़ा फंबल हो जाएगा तो माफ़ करिएगा, और फंबल तो हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है।
तो होता ही रहता है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं इन्वेलप की। हमें पता है इन्वेलप यानी कि लिफाफा, यानी कि कवर, प्रोटेक्टिव कवरिंग। तो ये कौन कौन सी होती है? आपकी एक्साइन होती है, आपकी इंटाइन होती है। एक्साइन आपकी आउटर मोस्ट लेयर होती है, बाहरी लेयर होती है, बहुत ज़्यादा रिजिड होती है, कठोर होती है, कड़ी होती है, जो भी कह लीजिए। और जो इंटाइन होती है भैया वो सॉफ्ट होती है, थिन होती है। तो जाहिर सी बात है वो क्या है, जो आपकी एक्साइन है वो आउटर मोस्ट लेयर है और इंटाइन आपकी इनर वाली लेयर है। तो ये सब तो बहुत कॉमन सी बातें हैं। अब एक एक करके आपको प्यार से समझाएंगे, बिल्कुल समझ में आ जाएगा, कोई डाउट नहीं रहेगा। ये रहा फिगर, फिगर के माध्यम से भी दिखा देते हैं। ये रहा एक्साइन, ये रहा इंटाइन, अच्छे से क्लियर हो गया। अब एक एक करके आप समझिए। सबसे पहले बात करते हैं एक्साइन की। देखिए तो एक्साइन आपकी क्या है, outer most. It is the outer most rough protective covering of a pollen grain. ये किसी पॉलन ग्रेन की सबसे बाहरी प्रोटेक्टिव कवर होती है जो रफ होती है, कड़ी होती है, रिजिड होती है, ठीक है, हार्ड होती है, सबसे बढ़िया वर्ड है ये आप कह सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़, the exine is made up of sporopollenin, यानी कि सीधी सी बात जो एक्साइन है वो स्पोरोपोलेनिन से मिलकर बना होता है। और स्पोरोपोलेनिन क्या है, वो हाईली रेजिस्टेंट पॉलीमर है, बहुत ही ज़्यादा रेजिस्टेंट पॉलीमर है जो कि बना होता है phenolics, carotenoids, phenyl propanoids and fatty acid से मिलकर बना होता है। यानी कि जो हमारा एक्साइन है वो तो स्पोरोपोलेनिन से बना होता है और जो आपका स्पोरोपोलेनिन है वो किससे बना होता है, वो phenolics, carotenoids, phenyl propanoids and fatty acid से मिलकर बना होता है। अब अगर आपके मन में ये डाउट आएगा कि इतने सारे नाम को हम कैसे याद रखेंगे जी, हमें तो हो ही नहीं पाएगा। तो सीधी सी बात है, आपको याद रखना है कि जो हमारा एक्साइन है, जो आउटर मोस्ट लेयर है, कवर है, वो आपका स्पोरोपोलेनिन से बना है और ये स्पोरोपोलेनिन एक हाईली रेजिस्टेंट पॉलीमर है। बात ख़त्म। आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये जो रेजिस्टेंट पॉलीमर है वो मेडअप है, किससे मिलकर बना है, ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि फिनोलिक्स, कैरोटेनॉइड्स, फिनाइल प्रोपेनॉइड्स या और फैटी एसिड से मिलकर बना है। ये आप नाम नहीं भी बताएंगे, आप सिर्फ इतना बता देंगे कि स्पोरोपोलेनिन एक हाईली रेजिस्टेंट पॉलीमर है, तो भी आपका काम चल जाएगा। उम्मीद करता हूँ चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अगले लाइन पे चलते हैं हम। The resistant layer save the reproductive cells inside from any injury और हार्श एनवायरमेंटल कंडीशंस। तो ये जो रेजिस्टेंट लेयर है या ये जो स्पोरोपोलेनिन की जो लेयर है वो क्या करती है, वो हमारे रिप्रोडक्टिव सेल को अंदर से किसी भी प्रकार की इंजरी से भी बचाती है और साथ ही साथ जो बाहर की हार्श इन्वायरमेंटल कंडीशन है, ख़राब इन्वायरमेंटल कंडीशन है या कठोर इन्वायरमेंटल कंडीशन है, उससे भी बचाने का काम ये लेयर करती है। इतना सा ही प्यारा सा काम है बेचारे का। चलिए प्यार से देखिए अगली लाइन क्या कह रही है। अगली लाइन कह रही है कि ये नेचर में हेट्रोजेनस होते हैं और ये दो लेयर से डिफ्रेंशिएट करते हैं, आउटर लेयर को सेक्साइन और इनर लेयर को नेक्साइन कहते हैं। सीधी सी बात है, ठीक है। नेचर में हेट्रोजेनस होते हैं, डिफ्रेंशिएट होते हैं दो लेयर में। कौन कौन सी? जो आउटर लेयर होती है वो सेक्साइन कहलाती है, जो इनर लेयर होती है वो नेक्साइन कहलाती है। कितने प्यारे प्यारे नाम है, ऐसे याद हो जाएंगे आपको। दूसरी बात, एंटोमोफिलस जो प्लांट होते हैं उसमें एक्साइन कवर्ड होता है एक स्टिकी सब्सटेंस से, जिसे हम पॉलन किट के नाम से जानते हैं। अब आपके मन में आएगा कि एंटोमोफिलस प्लांट होते क्या हैं, ई कौन सा प्लांट आया भैया, धरती पे कोनो नया जीव का आरंभ हुआ है का? तो सीधी सी बात है कि entomophilous plants are those plant that feed on insects, यानी कि ये ऐसे प्लांट होते हैं जो इंसेक्ट को खा के रहते हैं। आपने देखा होगा ना जीव भक्षी वाले प्लांट, वही प्लांट की बात कर रहा है। वो एक स्टिकी सब्सटेंस से कवर्ड होता है जिसे हम पॉलन किट के नाम से जानते हैं। तो इस तरीके से हमने एक्साइन को देख लिया, एक्साइन को समझ लिया। अब जरा इंटाइन को समझेंगे और एक और अपना जो टॉपिक है वो ख़त्म करेंगे। ये एक्साइन और इंटाइन क्या है, एक तरीके का इन्वलप है। इसे हम इन्वलप वाले टॉपिक में पढ़ रहे हैं। सेकंड वाला जो आएगा वो मैट्रिक्स आएगा और उसी मैट्रिक्स के अंदर ही आपके generative cell, tube cell, tube nucleus, सब के सब वैक्यूल, सब के सब उसी के अंदर आ जाएंगे, क्योंकि उसी मैट्रिक्स में सब के सब प्रेजेंट होते हैं। सीधी सी बात है, आपको क्यों नहीं समझ में आ रही? ए मालिक, ये फालतू का नौटंकी ना किया करो, के कहा तो उसे कि समझ में ना आ रही, हमका तो पूरा समझ में आई है। इसे झूठ झूठ बीच बीच में बोला करना, मनाई गुस्सा जाएंगे तो एक दिन बहुत गाली भी देंगे। हम पहले से ही बता दे रहे हैं, तो बाद में ये मत कहना कि देखा टर्टर तो हमको बताया भी नहीं कि हम ऐसा गंदा गंदा काम करता था। क्या है ना टर्टर कि हम थोड़ा भावनाओं में बह जाता ना तो लाड प्यार में थोड़ा सा निकल जाता है, माफ़ करना ना। आगे देखते हैं इंटाइन क्या कह रहा है। इंटाइन हमें पता है जिस तरीके से एक्साइन एक हार्ड रिजिड लेयर होती है, जो इंटाइन है वो आपका बहुत स्मूथ, बहुत सॉफ्ट, बहुत पतली सी लेयर होती है। तो the smooth layer of envelope is known as a intine, ठीक है, सीधी सी बात है, इसमें तो कुछ समझाना नहीं है। It is the inner layer of pollen grain, pollen grain का ये अंदर वाला लेयर होता है। It is made up of pectin and cellulose, यानी कि ये जो लेयर है वो पैक्टीन और सेलुलोज से मिलकर बनी होती है। जिस तरीके से एक्सटाइन में क्या था वो लेयर, मतलब एक्साइन में क्या था वो लेयर किससे मिलकर बनी थी, वो स्पोरोपोलेनिन से मिलकर बनी थी। उसी तरीके से जो इंटाइन है उसमें वो पेक्टिन और सेलुलोज से मिलकर बनी है, इसे ही हम पेक्टासेलुलोज भी कहते हैं। वही चीज़ अगली लाइन में लिखी भी है कि it is homogeneous in nature and made up of pectocellulose, यानी कि पेक्टासेलुलोज मतलब पेक्टिन और सेलुलोज से मिलकर बनी होती है और नेचर में होमोजेनस होती है। सीधी सी बात, बात समझ में आ गई। अगली लाइन कह रही है it helps in the maturation of pollen grain and germination of pollen tube, यानी कि जो इंटाइन है वो Pollen ग्रेन के मैच्योर होने में हेल्प करती है, उनको परिपक्व होने में हेल्प करती है, और साथ ही साथ Pollen ट्यूब जो होता है उसके जर्मिनेशन में, उनके अंकुरण में, जब वो अंकुरण मतलब क्या, मतलब जो कोई पौधा अंकुरित नहीं होता है तो बस उसी के जमने में, सबसे अच्छा वर्ड है, उसके जमने में हेल्प करती है, यानी कि उसके जर्मिनेशन में हेल्प करती है, ठीक। तो वो Pollen ट्यूब के जर्मिनेशन में हेल्प करने का काम भी कौन करता है, इंटाइन करता है। उम्मीद कर चुका हूँ कि आपको ये दोनों चीज़ें समझ में आ गई होंगी। बाकी एक ठो मैं ऐसे बता दे रहा हूँ, जो आपका आ, इंटाइन होता है वो कम रेजिस्टेंट होता है, जो आपका एक्साइन होता है वो ज़्यादा रेजिस्टेंट होता है। सीधी सी बात समझ में आ गई। अब लास्ट टॉपिक पे चलते हैं जिसका नाम है मैट्रिक्स।
हाँ, एक चीज़ और याद आई कि जब जाहिर सी बात है जो कम रजिस्टेंट और ज़्यादा रजिस्टेंट की बात आ रही है तो हमें पता है कि जो हमारा इंटाइन है वो सॉफ्ट होता है, तो जब फॉसिलाइजेशन की प्रोसेस होती है तो उसमें सबसे तेज़ी से डिग्रेड होने का काम भी इंटाइन ही करता है। फॉसिलाइजेशन में सबसे तेज़ी से डिग्रेड होने का काम भी कौन करता है, इंटाइन ही करता है। और इसी की तरह साइटोप्लाज्म भी बहुत तेज़ी से डिग्रेड होता है। फॉसिलाइजेशन की प्रोसेस की जब समय होता है उस टाइम पे ये चीज़ें बहुत तेज़ी से घटती हैं, डिग्रेड होती हैं, ख़त्म होती हैं, डिक्रीज़ होती हैं। जबकि एक्साइन जो है वो हार्ड होने की वजह से वो बचा रहता है। आ गई बात समझ? चलिए अब पढ़ते हैं matrix.
The protoplasmic matrix of pollen grain is consist of a nucleus and chemical component. ठीक है, ये आपका किससे मिलकर, ये न्यूक्लियस और केमिकल कंपोनेंट से मिलकर बना होता है, जैसे कि आपका carbohydrate, protein, water, fat etc। ठीक है, इनसे कंबाइन होकर बना होता है। मैट्रिक्स का मतलब ही क्या होता है, मैट्रिक्स एक जेल लाइक स्ट्रक्चर है और उसी के अंदर जो सेल ऑर्गेनल्स होते हैं वो पड़े होते हैं। जैसे आपका एग्जाम्पल के तौर पे आप कह सकते हैं न्यूक्लियस पड़ा होता है, जनरेटिव न्यूक्लियस पड़ा होता है, ट्यूब सेल पड़ी होती है, सब चीज़ें उसी में पड़ी रहती है।
तो मैट्रिक्स क्या होता है? सेल के इनसाइड का ही पार्ट होता है जो कि पूरी तरीके से लिविंग साइटोप्लाज्म से भरा होता है। अच्छा, एक चीज़ जान लीजिए, जब साइटोप्लाज्म में ज़्यादातर वाटर ही होता है, तो जब वाटर होता है तो जब ये फॉसिलाइजेशन की प्रोसेस होती है तो तेज़ी से साइटोप्लाज्म भी डिग्रेड होता है, क्योंकि ये भी सॉफ्ट होता है, इसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होती है, तो इसकी वजह से जब फॉसिलाइजेशन की प्रोसेस होती है तो तेज़ी से डिग्रेड होने का काम ये भी करता है। जिस तरीके से इंटाइन कर रहा था उसी के तरीके से ये भी करता है। उम्मीद करता हूँ चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। टाटा बाय बाय। यहाँ पे इसकी कहानी ख़त्म, हमने मॉर्फोलॉजी देख ली। अब हम जरा सा इसके स्ट्रक्चर के बारे में देखेंगे और अगली वीडियो में, ये वीडियो लंबी नहीं करना चाहता मैं, अगली वीडियो में हम इसके टाइप्स ऑफ, अ, Palynology के बारे में देखेंगे या एप्लीकेशन ऑफ Palynology के बारे में देखेंगे, ठीक है। आज की वीडियो में ना हो पाएगा। चलिए, तो pollen grain are microscopic structure varying in their size and structure, ठीक है। जो परागकण होते हैं वो बहुत सूक्ष्म होते हैं, बहुत ही छोटी स्ट्रक्चर्स होते हैं और उनके आकार और संरचना यानी कि उनका शेप एंड स्ट्रक्चर दोनों अलग-अलग देखने को मिलता है। अगली line, the size of pollen grains generally varies with the species, यानी कि जो Pollen ग्रेन का साइज है वो आमतौर पर जनरली आप कह सकते हैं कि स्पीसीज के साथ-साथ बदलता रहता है। जिस तरीके की स्पीसीज होती है उसी प्रकार से Pollen ग्रेन का साइज भी होता है, ज़रूरी नहीं है कि स्थिर हो, ठीक है। उसके बाद लिखा है overall the exact size of pollen grain range between two and three hundred micrometers और माइक्रोन्स, यानी कि आप कह सकते हैं कि अगर एक परागकण का यानी कि Pollen ग्रेन का एक सटीक एक ओवरऑल एक साइज बताना हो तो हम कह सकते हैं कि वो दो से तीन सौ माइक्रोमीटर के या माइक्रोन के होते हैं, इनके बीच में ही ये होते हैं। बाकी बात की जाए इनके शेप की तो the shape of the pollen grain is commonly found in round, ovule, triangular, disc और in a bean shaped with a smooth to spiky texture, ठीक है। यानी कि जो Pollen ग्रेन होता है उसका आकार जनरली या तो गोल होता है या तो अंडाकार होता है या ट्रायंगुलर शेप में होता है या डिस्क के शेप में होता है या जो सेम होता है ना सेम बीन उसके आकार में होता है। और चिकनी और नुकीली मतलब नुकीली मतलब एक कह सकते हैं आपकी स्पाइकी टेक्सचर के साथ पाया जाता है, ठीक है। इन कई प्रकार के शेप में होता है। और उनके कलर की बात की जाए तो जनरली आपको वाइट देखने को मिलता है, लेकिन अलग-अलग प्लांट की स्पीसीज के हिसाब से इनके अलग-अलग कलर देखने को भी मिलते हैं। ऑरेंज, क्रीम, येलो और भी अन्य कलर देखने को मिलते हैं कि जनरली ये वाइट कलर के होते हैं, लेकिन स्पीसीज के अनुसार प्लांट की अलग-अलग स्पीसीज के अनुसार इनके अलग-अलग कलर देखने को भी मिलते हैं।
उम्मीद करता हूँ चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। ये रहा मेरा इंस्टाग्राम आईडी। आप लोग पूछते थे ना कि आप मुझसे कैसे मिल सकते हैं या मतलब कैसे बातें कर सकते हैं, तो ये रही आपके पास इंस्टाग्राम आईडी। मन करे तो फॉलो कर लीजिएगा, ना मन करे तो भी कर लीजिएगा। Tata bye bye.